केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने हरियाणा के लोगों को बृहस्पतिवार को 4 बड़ी परियोजनाओं की सौगात दी है। हरियाणा के फरीदाबाद में जन उत्थान रैली में अमित शाह ने मंच से रिमोट का बटन दबाकर प्रदेश भर में करीब 6600 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का शुभारंभ किया। इस दौरान हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव भी मौजूद रहे। गृह मंत्री अमित शाह ने इस दौरान जन उत्थान रैली को संबोधित भी किया। जन उत्थान रैली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि हरियाणा को पहली बार मनोहर लाल के रूप में हरियाणा का मुख्यमंत्री मिला है। इससे पहले सिरसा और रोहतक के मुख्यमंत्री होते थे। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने रैली के माध्यम से हरियाणा के भाजपा नेता स्वर्गीय डॉक्टर मंगल सेन की जयंती पर उन्हें याद किया और महाकवि सूरदास का भी जिक्र किया। इस दौरान गृहमंत्री अमित शाह ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरियाणा की जनता के लिए 6600 करोड़ रुपए का दिवाली का तोहफा भेजा है। गृहमंत्री शाह ने रैली में आगे कहा कि आत्मनिर्भर भारत की पहचान वंदे भारत अब सोनीपत जिले में बनने जा रही है। केंद्रीय गृहमंत्री ने कहा कि प्रदेश में बनने वाला एलिवेटेड रेलवे ट्रैक नजीर बनने जा रहा है। इसके आधार पर कई अन्य शहर में ऐसे ट्रैक बनाए जाएंगे। गृहमंत्री अमित शाह ने अपनी इस रैली में पूर्ववर्ती कांग्रेस सरकार और पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर भी निशाना साधा और कहा कि पहले भूपेंद्र सिंह हुड्डा की 3D सरकार थी, इसमें दरबारी, दामाद और डीलर भी थे। उसकी जगह प्रदेश का विकास करने वाली भाजपा की सरकार बनी है। इसी तरह की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए punjabkesari.com के साथ।